सब्सक्राइब कीजिए theperfectclasses channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल theperfectclasses में स्वागत है। DOE GNCT of Delhi की assesment worksheet 2 डिस्कस कर रहे हैं। 31 अगस्त 2021 की वर्कशीट है, क्लास सेवन्थ की, सब्जेक्ट SOCIAL SCIENCE है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ बच्चों जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कर देना। तो स्टार्ट करते हैं। Read the extract and answer the following question. इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ना है आपको, ठीक है। ये जो नीचे पैरा दिया हुआ है और आपको जो पूछे हुए प्रश्न है उसके उत्तर देने हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Delhi first became the capital of kingdom under the Tomar Rajputs who were defeated in the middle of the twelfth century by the Chauhans, also referred to as Chahamans of Ajmer. तो देखिए, जो बारहवीं सदी के मध्य में तोमरों को, जो बारहवीं सदी के मध्य की बात हो रही है, बीच की, ठीक है, बारहवीं सदी के मिडिल की बात हो रही है, उसमें जो तोमर राजपूत थे उन्हें किसने हरा दिया था? उन्हें चौहानों ने हरा दिया था बच्चों, ठीक है, जिन्हें चौहामान भी बोलते थे, चौहान को चौहामान भी बोला जाता था, उन्होंने उन्हें हरा दिया था, ठीक है। तो दिल्ली जो थी सबसे पहले राजधानी बनी थी किसके? तोमर राजपूतों के, और वो किसके द्वारा हार गए थे? चौहानों के द्वारा। It was under the Tomars and Chauhan that Delhi Jain merchant lived in the city and constructed several temples. Tomar और चौहानों के राज्यकाल में दिल्ली क्या हो गया था? एक महत्वपूर्ण वाणिज्य केंद्र बन गया था। अब आगे देखते हैं, और उन्होंने बहुत सारे मंदिर भी बनाए थे। आगे देखते हैं, coins minted here called Dehliwal, यहाँ पर सिक्के भी ढाले जाते थे जिन्हें दहलीवाल कहा जाता था। हैड ए वाइड सर्कुलेशन, और वो काफ़ी प्रचलन में थे। The transformation of Delhi into a capital that controlled vast areas of the subcontinent started with the foundation of the Delhi Sultanate in the beginning of the 13th century. तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी के रूप में बदल गई जिसका नियंत्रण इस उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र में फैला था। तो अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 है, in which of the following rule did Delhi become an important commercial place. निम्नलिखित में से किसके राज्यकाल में दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बनी थी? तो यहाँ पर हम टिक कर देंगे चौहान एंड तोमर, चौहान और तोमर के समय में। क्वेश्चन नंबर 2 है, who constructed temple in Delhi city. Delhi शहर में मंदिरों का निर्माण किसने कराया था? जैन ट्रेडर्स, जैन व्यापारियों ने। क्वेश्चन नंबर 3 है, where was the coins called Dehliwal minted. जो दहलीवाल कॉइन्स थे वो किसके द्वारा ढाले जा, कहाँ ढाले जाते थे? दिल्ली में। तो यहाँ पर टिक कर देंगे सी पर। क्वेश्चन नंबर 4 है, by whom were the Tomars defeated in the twelfth century.
जो तोमर थे उनको बारहवीं सदी में किसने हराया था? चौहान ने। तो यहाँ पर हम चौहान लिख देंगे। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन, प्रश्नों का उत्तर दो। तो यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये टू मार्क्स का है, ठीक है। और डिफाइन इकोनोलॉजी ये भी टू मार्क्स का है। तो हमें बताना है तारीख और तवारीख से आप क्या समझते हैं और पारितंत्र को परिभाषित करना है। तो आइए इसके आंसर देखते हैं। मैंने यहाँ भी क्वेश्चन लिख दिया छोटा सा। What do you understand by तारीख तवारीख? तारीख या तवारीख से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर लिखेंगे बच्चों आप, ए तारीख सिंगुलर, तवारीख plural are histories which are valuable sources of information. These were written in Persian, the language of administration under the Delhi Sultan. देखिए, तारीख किसी एक डेट के लिए बोला गया है एक वचन के रूप में। तवारीख बहुत सारी तिथियों को बोला गया है, प्लूरल उसका बहुवचन है। और ये सब इतिहास के से रिलेटेड है, मतलब कि इतिहास का जब हम अध्ययन करते हैं कि इस तारीख से इस तारीख तक ये हुआ या उन तिथियों में ये हुआ, उन तवारीख में ये हुआ, तो ये सब इतिहास से संबंधित है जो कि हमें सूचना प्रदान करते हैं। एक वैल्यूएबल सूचना के स्रोत ये हमारे लिए हैं। और ये पर्शियन फारसी भाषा में लिख के गए थे क्योंकि ये भाषा दिल्ली सुल्तान के प्रशासन की भाषा थी उस समय की, ठीक है। तो ये लिख देंगे आप आंसर नंबर फाइव में। अच्छा, क्वेश्चन नंबर सिक्स है डिफाइन इकोलॉजी। इकोलॉजी को डिफाइन करो, तो यहाँ पर ए लिखकर, ठीक है, आप लिखेंगे a system formed by the interaction of a community of organism with their physical environment. तो ये क्या होता है बच्चों? पारिस्थितिकी तंत्र ये एक ऐसी इकाई होती है जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी जैसे कि पौधे हो गए, जंतु हो गए और जितने भी छोटे-छोटे जीव होते हैं वो अपने अजैव पर्यावरण के साथ अंतरक्रिया कर कर एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं, ठीक है। तो ये एक भौतिक एनवायरनमेंट का निर्माण करते हैं सभी समुदाय के जीव एक दूसरे के साथ अंतरक्रिया करके। तो ये छोटा सा आंसर है, बस आप ये लिख देंगे आंसर नंबर सिक्स में। अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर। Give examples of garrison cities. जो गैरिसन शहर हैं उनके दो उदाहरण लिखने हैं, तो आप लिख देंगे सिंध एंड बंगाल। सिंध और बंगाल दो उदाहरण लिख दीजिए। क्वेश्चन नंबर एट है how is the study of Tawarikh helpful for us. ये थ्री मार्क्स का है। इसमें पूछा गया है कि तवारीख का अध्ययन हमारे लिए क्यों आवश्यक है। और क्वेश्चन नंबर नाइन में पूछा हुआ है mention some sources for the study of history. आपको इतिहास के अध्ययन के लिए कुछ स्रोतों के उदाहरण भी देने हैं। तो आइए इन्हें देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट है, ये रहा। How is the study of Tawarikh helpful for us. ये हमारे लिए लाभदायक कैसे, मैंने यहाँ क्वेश्चन लिख दिया, यहाँ से आप क्वेश्चन भी लिख सकते हैं और आंसर हम यहाँ से लिखेंगे। ए तारीख सिंगुलर, तवारीख plural, are histories which are valuable sources और इंफॉर्मेशन। पहले तो हमने उसके बारे में बता दिया, ठीक है, ओके। तो फिर लिखेंगे these were written in Persian the language of administration under the Delhi Sultan. Delhi Sultan के प्रशासन की ये भाषा थी जो कि फारसी में लिखे जाते थे इतिहास उस समय पर। Hence a critical analysis of Tawarikh is important to study the history of Delhi Sultan. इसलिए तवारीख का जो क्रिटिकल एनालिसिस है वो दिल्ली सुल्तान के इतिहास के अध्ययन के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, तो इसलिए ये ऐसे ही हमारे लिए हेल्पफुल है। तो ये लिख देंगे आप आंसर नंबर एट में। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पर देखिए, ये रहा। Mention some sources for the study of history. हमें इतिहास के कुछ अध्ययन के स्रोत बताने, तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे बच्चों, प्राइमरी सोर्सेज में इंक्लूड डायरीज, जो हमारे पास प्राथमिक स्रोत हैं, जो हमारे पास सबसे पहले मिले हमें, वो कौन-कौन से थे, डायरीज हो गए, लेटर पत्र हो गए, इंटरव्यूज़ जो उस समय के लोगों से साक्षात्कार किया गया पुराने समय के लोगों से, ओरल हिस्ट्रीज जो मुंह से बताया हुआ इतिहास है मौखिक रूप से, फोटोग्राफ्स हो गए, न्यूज़पेपर आर्टिकल्स हो गए जो उस समय के समाचार पत्रों में छपते थे, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट्स हो गए जो सरकारी दस्तावेज हैं, पोएम्स कविताएं, नॉवेल्स उपन्यास, प्लेज नाटक एंड म्यूजिक संगीत, इन सबसे हमें सूचना प्राप्त होती है। ठीक है, हम अध्ययन कर सकते हैं हिस्ट्री का। The collection and analysis of primary sources is central to historical research. और इन सब का जो प्राइमरी सोर्सेज का एनालिसिस है, इनका कलेक्शन है, वो ऐतिहासिक खोज के केंद्र में है। तो ये लिख लेंगे आप आंसर नंबर नाइन में। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टेन बचता है, वो और देख लेते हैं। Write an essay on the changes that happened in Delhi in twelfth and thirteen century. तो क्वेश्चन नंबर टेन में पूछा हुआ बारहवीं एंड तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली में हुए परिवर्तन पर एक निबंध लिखिए। तो इसमें बच्चों आप क्या कर देंगे, बस ये वाला पूरा पैराग्राफ लिख देंगे, ये क्योंकि लेंदी है फोर मार्क्स का, यहाँ से लेकर और यहाँ तक लिख देंगे आप। ठीक है, तो देखिए मैं एक बार और पढ़ा देती हूँ। Delhi first became the capital of a kingdom under the Tomars Rajput. Delhi सबसे पहले तोमर राजपूत के अंतर्गत राजधानी बनी थी। ठीक है, who were defeated in the middle of the twelfth century by Chauhan, जिन्हें बारहवीं शताब्दी के मध्य में चौहान के द्वारा हरा दिया गया था। जो अजमेर के चौहान थे उन्होंने उन्हें हरा दिया था और उन्हें चौहान के नाम से जाना जाता था, चौहान भी बोल देते थे उन लोगों को, चौहान को। It was under the Tomars and Chauhans that Delhi Jains merchant lived in the city and constructed several temples. उस समय में जब तोमर्स और चौहानों का समय था, उस समय में जैन व्यापारी भी उस शहर में रहते थे और उन्होंने अनेक मंदिर बनवाए। Coins minted here called Dehliwal had a wide circulation. सिक्के वहाँ ढाले जाते थे उस समय दिल्ली में, दहलीवाल कहे जाता था उन्हें और वो काफ़ी प्रचलन में थे। The transformation of Delhi into a capital that control vast areas of subcontinent started with the foundation of the Delhi Sultanate in the beginning of the thirteen century. तेरहवीं शताब्दी में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी के रूप में बदल गई जिसका नियंत्रण इस महा उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र में फैला था। तो बच्चे, वर्कशीट कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thanks for watching.